नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान नर्सिंग भर्ती 2018। दोस्तों, जीएनएम भर्ती पर जो स्टे ऑर्डर आया था, यानी कि हाई कोर्ट की रोक आई थी 24 जनवरी को, उसी के मद्देनज़र दोस्तों जो आदेश दिया गया था गवर्नमेंट को जवाब फिलअप करना था। तो दोस्तों, आप लोगों को ने बहुत सारे कमेंट किए हैं कि हियरिंग कब है, कि कोर्ट की सुनवाई कब है उस याचिका पर। जी हाँ दोस्तों, आप लोग भी ये खुद चेक कर सकते हैं इस चीज़ को। तो इसके लिए आपको जाना होगा राजस्थान हाई कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर, और वेबसाइट आप गूगल के किसी भी ब्राउज़र में इसे ओपन कर सकते हैं। आपको डालना है वहाँ पर S C Raj dot N I C dot in. उसके बाद दोस्तों ये इंटरफेस आप लोगों के सामने होगा, ठीक है। तीन डॉटेड से आपको इस तीन डॉटेड से आप इसको डेस्कटॉप वर्जन में इसको कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको देखिए ये चीज़ें दिखाई देंगी मेनू के साथ, case list and case status, ठीक है दोस्तों। तो केस स्टेटस पर जब आप क्लिक करेंगे तो चार चीज़ें ओपन होंगी आप लोगों के सामने, Jodhpur, Jaipur, filling defect status, district court. तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को जयपुर क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। जब आप जयपुर पर क्लिक करेंगे तो दो चीज़ें फिर ओपन होंगी आप लोगों के सामने, high court server, e court server, ठीक है। तो आप हाई कोर्ट सर्वर पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको जो याचिका लगी थी सुभाष चंद्र रोत बनाम राजस्थान सरकार, उसका आपको केस नंबर या रिट नंबर याद होना चाहिए। तो ये तमाम चीज़ें दी गई हैं, तो हमें इस पर क्या करना है, रजिस्ट्रेशन केस रजिस्ट्रेशन नंबर पे टैप कर देना। देखिए यहाँ पर हमने इसमें कर दिया, राइट का टिक हो गया। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करें थोड़ा सा, और यहाँ पर दोस्तों आपको लिख देना है केस नंबर। देखिए मैं लिख देता हूँ यहाँ पर तेरह आठ सौ अड़सठ था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसे गो पर आप क्लिक कर दिए। गेट डाटा देखिए यहाँ पर 26 रिकॉर्ड फाउंड हुए हैं। गेट डाटा पे क्लिक करेंगे तो आगे का पेज ओपन होगा, ठीक है। तो मैं गेट डेटा इसको कर देता हूँ। उसके बाद देखिए दोस्तों आप लोगों के सामने होगा। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले देखिए यहाँ पर एक दो तीन को भी छोड़ देना है, जहाँ पर आपको सुभाष चंद्र रोत लिखा मिले छः नंबर का, ठीक है, उस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये यहाँ पर कहानी आएगी, पेंडिंग यहाँ पर स्टेटस दिखाएगा। उसके बाद देखिएगा दोस्तों पिटिशनर एडवोकेट, देखिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, बेंच देख सकते हैं। देखिए डेट ऑफ लिसनिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यानी कि 6 फरवरी 2020 को इसकी सुनवाई है, ठीक है। 6 फरवरी 2020 आप लोगों के सामने है। हाई कोर्ट की वेबसाइट से मैंने पूरा का पूरा विवरण आप लोगों को बता दिया। 6 फरवरी को इसकी सुनवाई है। और दोस्तों ये जो याचिका लगाई गई थी तीन सात दो हज़ार अट्ठारह को फिलअप किया गया था। उसके बाद चार से पाँच हियरिंग्स इसकी हुई हैं और अंत में 24 फरवरी को सो सॉरी 24 जनवरी को इस पर स्टे दिया था हाई कोर्ट ने। और अब इस केस की सुनवाई है दोस्तों 6 फरवरी, डेट ऑफ लिसनिंग, ठीक है।
और ये अपडेट भी आप लोगों को दे दिया जाएगा दोस्तों 6 फरवरी को किस कोर्ट में इसकी सुनवाई होगी, क्योंकि दोस्तों कोर्टों की यहाँ पर जजेस की बेंच होती हैं, सिंगल बेंच, ठीक है, उस बेंच में एक जज साहब होते हैं, वो इस केस को सुनते हैं, ठीक है। और अगर डीबी होती है तो डबल बेंच होता है, वहाँ पर दो जज इस चीज़ को सुनते हैं। तो ये सिंगल बेंच में, देखिए यहाँ पर सिंगल बेंच का मतलब है एक जज साहब इसको सुनेंगे, इस पर क्या फैसला आता है क्या नहीं आता है वो तो दोस्तों छः फरवरी को पता चलेगा। आप लोग बिल्कुल भी उदास ना हो, चिंतित ना हो, निराश ना हो, सब कुछ ठीक होगा, बहुत जल्द इस केस से हिस्ट्री हट जाएगा। और दोस्तों ये था आप लोगों के लिए अपडेट, आप खुद भी चेक कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का। अगर दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड आप तमाम इन्फॉर्मेशन चाहते हैं कि 6 फरवरी को क्या फैसला आएगा, तो दोस्तों इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि सबसे पहले मैं आपको ये जानकारी दूंगा इस चीज़ की कि 6 फरवरी को इसमें क्या होगा क्या नहीं होगा, वो वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलेगा। इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।